हेलो एवरीवन, तो स्वागत है आप सबका इंडिया के number one online engineering platform पर। तो DRDO में निकल चुकी हैं वैकेंसीज इंजीनियर्स के लिए, तो जानने के लिए बने रहे हमारे साथ। उससे पहले अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और इसी के साथ हमारी mobile application डाउनलोड करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि इसमें आपको मिल जाते हैं सभी सभी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, चाहे वो स्टेट लेवल का एग्जाम हो, चाहे वो सेंट्रल लेवल का एग्जाम हो, गेट, एसएससी, जेई या state level JEE, AE, SD, सभी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस और फ्री टेस्ट सीरीज सभी स्ट्रीम्स के लिए, चाहे वो इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल या सिविल या फिर ईसी, सभी के लिए आपको यहाँ पे मटेरियल मिल जाएगा और लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और अभी के अभी हमारा टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि मैं वहाँ पर लेकर आता रहता हूँ ऐसे ही और job alerts, job notifications, study material सब कुछ वहाँ पे आपको मिलेगा सबसे पहले। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा टेलीग्राम और व्हाट्सएप का भी, अभी ज्वाइन कर लीजिए। तो DRDO में निकल चुकी हैं Apprenticeship training की वैकेंसीज। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं ग्रेजुएट अप्रेंटिस ट्रेनिंग ट्रेनीज की। तो मैकेनिकल, प्रोडक्शन, इंडस्ट्रियल और प्रोडक्शन इंजीनियरिंग में निकल चुकी हैं थर्टी वैकेंसीज और एरोनॉटिकल और एरोस्पेस इंजीनियरिंग में पंद्रह वैकेंसीज निकली हैं। और इसके बाद electrical and electronics, electronics and technical communication में निकल चुकी हैं बारह वैकेंसीज और कंप्यूटर साइंस में निकल चुकी हैं अट्ठारह और मेटालर्जी और मटेरियल साइंस में निकल चुकी हैं यहाँ पर चार वैकेंसीज और सिविल में एक वैकेंसीज। तो कुल मिला के अस्सी ग्रेजुएट यहाँ पर अप्रेंटिस ट्रेनीज की वैकेंसीज निकली हैं। मिनिमम एज लिमिट की बात कर लें तो 18 साल मिनिमम एज लिमिट है और मैक्सिमम अनरिजर्व्ड कैटेगरी के लिए 27, ओबीसी के लिए 30, एससी के लिए बत्तीस और पीडब्ल्यूडी के लिए सैंतीस एज है। और मिनिमम क्वालिफिकेशन आपकी डिग्री यहाँ पर कंप्लीट होनी चाहिए। और डिप्लोमा अप्रेंटिस ट्रेनीज की बात कर लें तो यहाँ पर mechanical production and tool and die design की यहाँ पर पंद्रह वैकेंसीज निकली हैं। इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स की यहाँ पर दस हैं, कंप्यूटर साइंस की पाँच और एज लिमिट यहाँ पर सेम रखी गई है। और मिनिमम क्वालिफिकेशन यहाँ पर डिप्लोमा इन इंजीनियरिंग और technology granted by a state council और board of technical education established by state government. तो डिप्लोमा यहाँ पर रिक्वायर्ड है। इसके बाद अगर बात कर लें आईटीआई की तो आप देख सकते हो मशीनिस्ट की यहाँ पर पाँच वैकेंसीज हैं और फिटर की आठ और टर्नर की पाँच और इलेक्ट्रीशियन की यहाँ पर चार, वेल्डर की दो, शीट मेटल वर्कर की दो और computer operator and programming assistant की बारह वैकेंसीज हैं। हेल्थ सेफ्टी एंड एनवायरनमेंट की भी दो वैकेंसीज यहाँ पर आई हुई हैं और टोटल चालीस वैकेंसीज हैं। इसके बाद सीधा चलें कि यहाँ पर इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शंस भी यहाँ पर दी गई हैं। तो इससे ज़्यादा हायर क्वालिफिकेशन यानी कि डिप्लोमा में सिर्फ डिप्लोमा वाले ही भर सकते हैं, डिग्री वाले नहीं भर सकते। डिग्री वाले में ग्रेजुएट में सिर्फ बीटेक वाले ही भर सकते हैं, एमटेक वाले नहीं भर सकते। और जिन्होंने 2018 से पहले अपना डिप्लोमा या डिग्री या आईटीआई पूरी की हुई है, कंप्लीट की हुई है, वो एलिजिबल यहाँ पर नहीं है। तो इसके बाद अगर हम चलें सीधा अगली कंडीशन पर, तो यहाँ पर जो कैंडिडेट्स ने आज तक एक बार भी एक साल की ट्रेनिंग की हुई है वो यहाँ पर एलिजिबल नहीं है, या फिर किसी को एक साल से ज़्यादा का एक्सपीरियंस है वो भी यहाँ पर एलिजिबल नहीं है। तो इसके बाद अगर बात करें टी ए डी ए की, तो वो यहाँ पर नहीं मिलने वाला है। और इसके बाद यहाँ पर जिन्होंने, ये सबसे बहुत बड़ा पॉइंट है, those candidates who have completed the qualification examination as regular candidates are only eligible to apply. तो आपने अगर क्वालिफाई कर लिया है, यानी कि आपकी डिग्री यहाँ पर पूरी हो चुकी है, तो ही आप एलिजिबल हो। फाइनल ईयर स्टूडेंट्स यहाँ पर एलिजिबल नहीं है। प्रोविजनल सर्टिफिकेट्स यहाँ पर आपको अलाउ कर दिए जाएंगे सबमिट करने, लेकिन बाद में आपको फाइनल डिग्री यहाँ पर या डिप्लोमा आपको देना ही पड़ेगा। और इसके बाद अगर बात करें हॉस्टल या अकोमोडेशन की, वो आपको नहीं मिलेगा। और स्टाइपेंड की बात कर लें तो बीई बी टेक वालों को नौ हज़ार रुपये, डिप्लोमा वालों को आठ हज़ार रुपये और आईटीआई वालों को सात हज़ार रुपये यहाँ पर मिलेंगे पर मंथ। सिलेक्शन प्रोसेस जो है वो आपका डायरेक्ट होगा क्वालिफिकेशन एग्ज़ाम के मेरिट के बेस पर, यानी कि डिग्री के मार्क्स के बेस पर या डिप्लोमा के मार्क्स के बेस बेसिस पर। और कैसे अप्लाई करना है तो आपको इन दोनों वेबसाइट्स में से किसी एक पर जाके अप्लाई नाउ पे क्लिक कर देना है, यानी कि R A C dot G O V dot in या D R D O जो dot G O V dot in पर जाके अप्लाई नाउ पे क्लिक करके और आपको सारी डिटेल्स सबमिट कर देनी है और आपका फॉर्म जो है वो फिल हो जाएगा। एप्लीकेशन फ़ीस यहाँ पर नहीं रखी गई है। इंपॉर्टेंट डेट्स की बात कर लें तो 29 जनवरी 2021 तक आप ये फॉर्म फिल कर सकते हो और शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट्स यहाँ पर 12 फरवरी को अनाउंस कर दिए जाएंगे DRDO की वेबसाइट पर। तो ये तो हैं सारी फाइनल डेट्स, इंपॉर्टेंट डेट्स आप देख सकते हो। और इसी के साथ हमारी mobile application डाउनलोड करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि इसमें आपको मिल जाते हैं सभी सभी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, चाहे वो स्टेट लेवल का एग्जाम हो, चाहे वो सेंट्रल लेवल का एग्जाम हो, गेट, एसएससी, जेई या state level JEE, AE, SD, सभी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस और फ्री टेस्ट सीरीज सभी स्ट्रीम्स के लिए, चाहे वो इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल या सिविल या फिर ईसी, सभी के लिए आपको यहाँ पे मटेरियल मिल जाएगा और लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और अभी के अभी हमारा टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि मैं वहाँ पर लेकर आता रहता हूँ ऐसे ही और job alerts, job notifications, study material सब कुछ वहाँ पे आपको मिलेगा सबसे पहले। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा टेलीग्राम और व्हाट्सएप का भी, अभी ज्वाइन कर लीजिए। तो मैं मिलता हूँ आपसे अगली बार। Thank you.